अब दोस्तों आप देख रहे हैं केसब इलक्ट्रोनिक, आज मैं बताऊंगा, पंखे के सेलिंग्छाइब के कनेक्शन में 3 फैस कैसे निकाले और इसका कनेक्शन करके बताऊंगा, इससे पहले कि आप मेरे चैनल केसब इलक्ट्रोनी को सस्क्राइब करें और बिल आइकन को दबाएं तो चलिए मैं करके दिखाता हूं तो करें देखिए अच्छा से आवेख चाहिए कि देखें साथ से पहले मैं तार इसमें लगा लेता हूँ कि अगे मैं तीन तीन फेस लगाया हूं इसमें एक रेड है और दो बलेक लगाया हूं तो चलिए पहले मैं इसको इसमें सिलिप डाल लेता हूं और देखिए इसका कनेक्शन के लिए चार है एक दो तीन चार दो हो गया रनिंग वाइंडिंग के और दो इस्टार्टिंग वाइंडिंग के तो चलिए मैं इसमें सिलिप डालता हूं तो मैं इसमें सिलिप डालता हूं देखिए तो इसमें मैं शिली पाइप डाल दिया जैसे कि एक दो यह कि यहां तीन और यह चार अब मैं वायर पे शिली पाइप डाल देता हूँ मुटा वाला तीन नंबर का शिली पाइप है इस तरह से डालने में एधा मसानी है और देखिए यह रनिंग वाइंडिंग की और यह इस्टार्टिंग वाइंडिंग की इस दोनों को ऐसे जोर देना है अब इसको रेड वाला वायर से कनेक्ट करना है यह मेरा कॉमन हो जाएगा तो देखिए मैं इसमें कमन वारे जोड़ दिया हूं यानि की रेड वाला और इसको शिलीपना चड़ा देता हूं वीडियो वीडियो इस एक देखिए और यह इतना बार रखना है कि इस इस वहल तक पहुंचा यानि कि तार फिर बात में यह गरम होने के बाद तार न गले इसलिए मैं इतना बार रखा हूं चलिए इसको में उस होल तक पहुंचाता है इस होल में पहुंच गया है तो चलिए अब मैं इसको बता आए अब एक शिलीप पाइक इसमें पहले लगा लूगा इसको अच्छी तरह सजोड़ना है लूज नहीं रहे लूज रहेगा इस फार करेगा तो यह जल जाएगा इसलिए इसको अच्छी तरह टाइट कर देना है इसे अब शोल्डिंग भी कर सकते हैं इसे मैं अभी शोल्डिंग नहीं कर रहा हूं अब इसको भी मैं थीच लेता हूं सबसे लास्ट बचा है यह इसको भी मैं जोर देता हूं यह बारी की से देखना देखिये गाए यह चोटा तार है अब यह बारी के लास्ट बारी की से लेखना यह बारी की से लेखना भी मैं इसको भी शोल्डिंग बालाव भी बालाव बालाव कर दो कर दो कर दो कर दो अन्यवेक्ट स्वे अन्यवेक्ट कर दो कि आपके हो जुब मेरा मेरा कि ध्यादकी स्वें कि आती जवाल या कि त मुझा कि आती हुआ है कि देखिए तो मैं इसका एक माइन वायर में जोर के निकाला हूं और यह इसका में जोर हो और यह यह फिर बलेक मई Peng चुला इसलियर में भिलेक में ही जोर हूं यह तो आप देखते होंगे कहीं कहीं तीन कलर भी रहता है एक ब्लेक होता है एक रेड होता है और एक ग्रीन या एलो इस तीन वायर में से यूज किया जाता है लेकिन यहां पर नहीं था इसलिए मैं आज यहीं किया हूं तो यह वायर में लंबा लगा था देख लिए इतना लंबा है इसलिए मैं इसको अब कट कर देता हूं इतना बरहा के काट लूँगा connection यानि की उपर से जोरने में ठीक हो जाए देखिए लगभग में ये एक उंगली जिसे की आप तीन इंचीज को बोल सकते हैं मैं इतना निकाल दिया हूँ और safety के लिए इसको यहां से यहां एक धागे से इसको बांद देंगे तो यही था तीन connection में कैसे निकाले वैसे बहुत सारे आदमी चार भी निकालते हैं तो वह भी गलत नहीं है वह भी सही है तीन और चार दोनों निकाल सकते हैं तो मेरे वीडियो सबसे पहले आप तर पहुंचे इसलिए चैनल को सस्क्राइब करें और बेल आइकन दवाए वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एवं सेर जरूर करें करें